मिडिल इस्ट में तनाफ थमने का नाम नहीं ले रहा है एक तरफ गाजा में जहां इसराइली आपनी संगर्हन हमास की कमर तोड़ने में लगा है तो वहीं इरान समझे कई उबरवादी संगर्हन भी इसराइल पर हमलावर है इसराइल हमास जंग अफिर खतरनात मोर पर आ चुकी है हिजबुला की ओर से लगातार रॉकेट और मिसाइल हमले चारी है लिबनान के हिजबुला लड़ा के लगातार इसराइली आलाकों पर धावा बोल रहे हिजबुला आतंकियों के हमले के बाद से इस्राइल दो मोर्चों पर युद्ध लड़ने को मजबूर हो गया है लिबनान की तरफ हिजबुल्ला आतन क्योंगे हमले का जवाब दिने के लिए इस्राइली डिफेंस फोर्सेज यानि की IDF ने भी मोर्चा समालते हुए जवाबी कारेवाई करने से पीछे में हट रहा है इस बीच लिबनान के इसलामी प्रतिरोद ने दावा किया कि उसने कबसे वाले फिलिस्तिनी बॉर्डर पर कई इस्राइली मिलिटरी साइट्स पर हमला किया है हिचबुल्ला लड़ाकों ने बीट हिलेल बेस और आयरन डोम पर हमलावर ड्रोन से भी हमला किया हिचबुल्ला ने बताया कि उसके लड़ाकों ने हमलावर ड्रोन का इस्तमाल कर इस्राइली फोर्स और इसके ठिकानों को निशाना बनाया IDF ने F-16 लड़ाको जेट का इस्तमाल कर इन हमलावर ड्रोनों को रोकने का असफल प्रयास किया लड़ाकों ने दावा किया कि ये सीधे हमला करने में सक्षम था सोशल मीडिया पर वारल फुटेज में देखा गया कि हमलावर ड्रोन कपजे वाले फिलिस्तीन की ओर ब्लू लाइन को पार करते समय टान मटोल कर रहे इस्राइली अव्रोडों से पश्मितले अरब न्यूज अलमयादीन ने बताया कि लेडनान के एक हमलावर ड्रोन ने अलजलील पैल हैंडल में बीट हिलल बेस पयास पास एक सैन लक्ष पर हमला किया साथ ही इस्राइली युद्धक विमान कभजे वाले फिलिस्तीन की ओर ब्लू लाइन को पार करने वाले ड्रोन को रोकने में विफल रहे वहें इस्राइली मीडिया ने बताया कि हिजबुला ड्रोन कभजे वाले उपरी अल्जलील में ब्लास्ट हुआ इसकी अरावा तक्षिनि लेबनान ने अलमयादीन ने खुला सकिया कि लेबनान से कभजेवाले लेबनानी शेबा फार्म में इस्राइली मिलिटरी साय्ट्स में से एक की ओर कफर शुग्रा की कभजेवाली लेबनानी पहाड़ीयों की ओर सीधी गोली बारी की गई थी इस्राइली हमलों की एक सिरीज में पूर्वी इलाकों को निशाना बनाया गया हिजबुल्ला लडाकों के हमलों की वज़े से केरेट शमोना की इस्राइली बस्ती में ब्लैक आउट हो गया इससे पहले हिजबुल्ला ने दावा किया था कि उसने मिसायलों का इस्तमाल कर कब्जवाले लिबनानी शीबा फार्म में सीधा हमला करते हुए इस्राइली रुवेसेट अल-कर्ण साइट को निशाना बनाया था हिजबुला लड़ाकु ने लंबी दूरी की मिसाइलों का इस्तमाल कर कैफर शुबा की कबजे वाली लेबनानी पहाड़ीओं में इससे में इसराइली बस्ति मेटूला की एक इमारत में इसराइली सेनिकों का जमावडा भी शामिल था हिजबुल्ला मिलिटरी मीडिया ने कत्यूशा और फलक मिसायलों का इस्तमाल कर उतरी कबजे वाली फिलिस्तीन में इस्राइली बस्ती केरेट शमोना को निशाना बनाने की फूटेज भी जारी की